जय श्री कृष्णा दोस्तों, Apna Desh चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे के महत्व को तो हम सभी जानते हैं, क्योंकि ऐसा माना गया है कि तुलसी का जो पौधा होता है वो श्री हरि विष्णु को बहुत ज़्यादा प्रिय होता है। हर घर में तुलसी का पौधा होना इसीलिए ज़रूरी माना गया है। और ये मान्यता है कि जिस घर पर तुलसी का पौधा होता है वह घर काफ़ी पवित्र हो जाता है। और यही वजह है कि घर में कम से कम एक तुलसी का पौधा होना अनिवार्य है। दोस्तों, तुलसी के पौधे का सिर्फ धार्मिक महत्व ही नहीं है, वैज्ञानिक महत्व भी है, क्योंकि इसका इस्तेमाल किया जाता है आयुर्वेद में। लेकिन दोस्तों, आप तुलसी से जुड़ी एक चीज़ शायद नहीं जानते। जब तुलसी के पौधे पर मंजरी आती है तो वह कोई संदेश देती है। शास्त्रों के अनुसार तुलसी के पौधे पर मंजरी आने आने का मतलब होता है कर्ज के बोझ में दबना। ऐसे में तुलसी के manjiri ka upay कर लेने से हम कर्ज से बच सकते हैं और मन चाहा धन लाभ भी कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं दोस्तों कि तुलसी पर जब मंजरी आई तो क्या करना चाहिए, किन किन उपायों को हम करें ताकि हमारे घर की सुख, शांति और समृद्धि जो है वो बरकरार रह सके। सबसे पहला काम, अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है और उसमें मंजरी आने लग गई है तो इसका मतलब समझ जाना है कि घर में नेगेटिव एनर्जीज जो है वो बढ़ रही हैं और साथ ही धन हानि का संकट कट बढ़ सकता है। हालांकि तुलसी के पौधे में मंजरी का आना तो स्वाभाविक है, ये बहुत नेचुरल है क्योंकि ये तो आना ही है। यही मंजरी के जो बीज होते हैं इन्हीं से तुलसी के नए पौधे तैयार होते हैं। लेकिन दोस्तों, इसका जो नेगेटिव इम्पैक्ट है इससे बचने के लिए हम कुछ उपाय कर सकते हैं। समय समय पर तुलसी की मंजरी को आपने निकाल लेना है, उनकी कटिंग कर लेनी है और दोस्तों इसे भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित कर देना चाहिए। कहते हैं कि स्वच्छ जल में तुलसी की मंजरी मिलाकर अगर श्री हरि विष्णु को चढ़ा दी जाए तो धन से संबंधित सारी परेशानियां जो है वो दूर हो जाती है। तो सबसे पहला उपाय तो आपने करना है, मंजरी को आपने तोड़ने के बाद में श्री हरि विष्णु को जल के साथ अर्पित कर देना है। दोस्तों, दूसरा उपाय सुनने में आपको शायद अजीब लगेगा। उसका रीज़न ये है कि भगवान भोलेनाथ को तुलसी अर्पित नहीं की जाती, हम सभी जानते हैं। लेकिन दोस्तों, आपको जानकर ये आश्चर्य होगा, होगा कि भले ही भगवान भोलेनाथ को तुलसी का पत्ता चढ़ाना वर्जित है, लेकिन आप भगवान भोलेनाथ को तुलसी की मंजरी अर्पित कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको पारिवारिक सुख का लाभ मिलेगा। इसके अलावा यदि किसी के जीवन में प्रेम की कमी है या शादी में किसी तरह की अड़चन है तो आपने दूध में मिलाकर भगवान भोलेनाथ को तुलसी की मंजरी अर्पित कर देनी चाहिए। ऐसा करने से जीवन में प्रेम की प्राप्ति होती है और शादी में आ रही अड़चने, रुकावटें स्वतः ही दूर हो जाती हैं।
दोस्तों, मंजरी का तीसरा उपाय ये है कि तुलसी की मंजरी को आप माँ लक्ष्मी के चरणों में अर्पित कर सकते हैं। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। मान्यता है कि माता लक्ष्मी को तुलसी की मंजरी अर्पण करने से जीवन में आने वाले संकट से मुक्ति मिलती है और इसके लिए आप तुलसी की मंजरी को हर शुक्रवार को माँ लक्ष्मी के चरणों में अर्पित कर सकते हैं और ऐसा करने से आपके सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएगी और आपके काम में आ रही अड़चने, रुकावटें जो है वो दूर हो जाएंगी। दोस्तों, तुलसी के इन सिंपल जो आसान से उपाय है वो आप ज़रूर से करेगा, क्योंकि दोस्तों इसका एक बेसिक रीज़न भी है, क्योंकि जब तुलसी पे मंजरी आती है तो उसकी ग्रोथ रुक जाती है और तुलसी की ग्रोथ प्रॉपर हो सके इसलिए तुलसी की मंजरी की कटिंग करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, इसीलिए साइंटिफिक वे से भी आपने इसे ज़रूर से कर लेना चाहिए। जैसे ही तुलसी के पौधे पे मंजरी आए आपने उन्हें समय समय पर कटिंग कर लेना चाहिए। साथ ही सिंपल से आसान से तीनों उपाय भी आपने कर लेने चाहिए ताकि आपके घर की जीवन में जो भी सुख समृद्धि हो वो बनी रहे। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में ज़रूर से लिखिएगा जय श्री कृष्णा।